नमस्कार मैं हूँ आपके साथ नमृता शर्मा बिहार में महागटबंधन की हार क्या हुई कि कॉंग्रिस की फजीहत होती जा रही है दरसल महागटबंधन की हार का ठीकरा कॉंग्रिस की सिरही पोड़ा जा रहा है और सबसे ज्यादा चिंता का विशय ये है कि कॉंग्रेस के ही बड़े नेता अब विवादित बयान दे रही है वो कॉंग्रेस में जिस तरीकी की चीजे हो रही है उसको लेकर अपनी नाराज़गी जाहिर कर रही है कपिल सिब्बल का बयान आपको याद ही होगा कपिल सिब्बल ने पार्टी की नित्रतुव पर सवाल उठाए थे हाला कि बाद में उनको कई कॉंग्रेस के बड़े नेताओं ने नसीहत भी दी थी कि अगर उनको कोई परिशानी है तो फिर वो कॉंग्रेस अध्यक्ष से बात करें बजाए मीडिया में अपनी बात रखने के इन सब के बीच कपिल सिब्बल ने एक बार फिर से इंट्रव्यू दिया है और देखिए उन्होंने एक बार फिर से पार्टी की नित्रतुव पर सवाल उठाए है कि दिक्कत ये है कि राहुल गांधी डेड़ साल पहले ये बात साफ कर चुके है कि वो अब कॉंग्रेस का अध्यक्ष नहीं बनना चाहते है तो मैं बस यही जानना चाहता हूँ कि एक राश्ट्रिय पार्टी राश्ट्रिय अध्यक्ष के बिना क्या काम कर सकती है फिर कपिल सिब्बल ने ये भी कहा कि जो मुद्दे होते हैं पार्टी के अंदर के उनको हम किसके पास लेके जाएं कौन उन मुद्दो को सुलजाएगा यही नहीं पता होता है इस तरीके की बाते कपिल सिब्बल ने एक इंटरिव्यू के दौरान कही है और जाहिर तोर पर जब एक छोटा सा स्टेट्मेंट उनका आया था उसने इतना बड़ा बवाल खड़ा कर दिया था तो सोचिए जिस तरीके से उन्होंने ये बात कही है वो आने वाले वक्त में उनकी मुश्किले खड़ी कर सकती है या तो आप ये समझ लीजिए कि वो बागी सुर अक्तिया रही है बहराल कपिल सिब्बल जिस तरीके से बार-बार कॉंग्रेस के अंदर की जो कलह है वो जग जाहिर कर रही है उसको लेकर आपकी क्या राय है हमें जरूर बताईएगा